बहुत सारा welcome है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से। सीपीसी हो, सीआरपीसी हो, एविडेंस एक्ट हो या आईपीसी हो या और भी कोई पेपर हो, उसमें कुछ कुछ ऐसे वर्ड्स, ऐसे शब्द होते हैं जिनका मतलब जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जब तक आप उसका मतलब नहीं जानेंगे आप उस सेक्शन से उसको रिलेट ही नहीं कर पाएंगे, यानी आप उस सेक्शन का मतलब ही नहीं समझ पाएंगे। जब मैं आप लोगों के लिए अपील के वीडियो बना रही थी तो वहाँ मैंने आपसे कहा था कि उसमें अक्सर जो है proper party, necessary party, misjoinder, non joinder, इसकी चर्चा होती रहती थी। तो मैंने आपको ये कहा था कि जब तक आप इन सारे वर्ड्स के मतलब नहीं जानेंगे तब तक आप इन सेक्शन को समझ ही नहीं सकते किसी भी हाल में। और चूंकि अभी आपको पढ़ाई करनी है बहुत डिटेल में, क्योंकि अब कंपटीशन डिटेल वाला ही हो गया, जितना आप पढ़िए उतना कम है, वैसा वाला हो गया है। तो मुझे लगता है कि हर उन वर्ड्स पे आप ध्यान दीजिए जो आपको सेक्शन, जिनके बिना आप सेक्शन को समझ नहीं सकते। तो मैंने आपको कहा था कि मैं आपको अलग से वीडियो बना के ये ज़रूर बताऊंगी कि कुछ कुछ ऐसे कौन-कौन से वर्ड्स हैं जिनके, जिनके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए, अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। तो आज का वीडियो आप देख ही चुके हैं, मतलब मैंने क्या उसका टाइटल दिया है, यानी कि आज मैं आप लोग को ये बताने वाली हूँ और बहुत ही छोटा वीडियो होगा लेकिन बहुत आसान, आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। आप इसके लिए एक छोटा नोट जब आप तैयार कर रहे होंगे अपने लिए तो इसके बारे में भी आप लिख लें, तो एग्जाम में आपको रिवीजन देने में बहुत आसानी होगी। तो आज वाला जो <clears throat> मेरा विषय है, मैं आपको ये बताऊंगी कि जब भी सिविल केसेस होते हैं, जब सिविल केस इंस्टीट्यूट होता है तो उसमें हमेशा दो पार्टी होती है, ये तो आप लोग को पता है। लेकिन वो दो तरह की जो पार्टी होती है, <clears throat> अभी यहाँ पे मैं प्लेंटिफ डिफेंडेंट की बात नहीं कर रही हूँ, दो तरीके के पक्षकार होते हैं किसी भी वाद में। अभी यहाँ पे हम क्रिमिनल केसेस की नहीं, Civil Suit की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर एक पक्षकार तो होता है आवश्यक पक्षकार, जिसको हम लोग नेसेसरी पार्टी कहते हैं, और दूसरा पक्षकार होता है Proper Party, जिसको हम लोग उचित पक्षकार कहते हैं। तो नेसेसरी पार्टी क्या होती है और Proper Party क्या होती है, उसको आप बहुत अच्छे से समझिए। तो सबसे पहले हम समझते हैं जो आवश्यक पक्षकार, तो नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि इस तरह की जो पक्षकार होते हैं वो वाद के लिए कितने महत्वपूर्ण होते हैं। तो ये जो पक्षकार होते हैं जिन्हें हम आवश्यक पक्षकार कहते हैं, जब तक ये किसी भी वाद में शामिल नहीं होते हैं, यानी अगर इन्हें किसी वाद में शामिल नहीं किया गया है तो इनके अभाव में, अगर ये किसी वाद में शामिल नहीं होंगे तो इनके अभाव में कोर्ट कोई इफेक्टिव डिक्री पास नहीं कर सकते। यानी जब तक आप नेसेसरी पार्टी को किसी भी सूट में ऐड नहीं करेंगे, यानी शामिल नहीं करेंगे, ज्वाइन नहीं करेंगे, तब तक कोर्ट किसी भी इफेक्टिव डिग्री को पास ही नहीं कर सकते। इसके अलावा जो दूसरे पक्षकार हैं जिन्हें हम उचित पक्षकार यानी प्रॉपर पार्टी कहते हैं, वो आवश्यक पक्षकार की तरह इंपॉर्टेंट तो नहीं होते हैं उतने जितने वो हैं, लेकिन इनका भी इम्पोर्टेंस किसी सूट में कम नहीं होता है। उचित पक्षकार जो होते हैं उनका काम होता है कि वो वाद में कोई भी प्रश्न अगर उठा है यानी क्वेश्चन कोई उठता है किसी Civil Suit में तो उसको डिसाइड करने में कोर्ट की हेल्प करते हैं। और पूरे वाद के संपूर्ण निपटारे के लिए, यानी जब कोर्ट को ये ऐसा लगता है कि कुछ ऐसा क्लू, कुछ ऐसा होना चाहिए जिसकी वजह से इस पूरे वाद को निपटाया जा सके, तो वहां पे जो उचित पक्षकार होते हैं यानी प्रॉपर पार्टी, उनकी जरूरत पड़ती है। तो ये भी इम्पॉर्टेंट होते हैं, लेकिन इनसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं नेसेसरी पार्टी, जिनके जब वो नहीं होते हैं उनके एब्सेंस में कोर्ट जो है कोई इफेक्टिव डिक्री पास नहीं कर सकते। और दूसरा, प्रॉपर पार्टी की वजह से कोर्ट जो है सॉल्यूशन निकालने में उनकी मदद लेता है और कोई क्वेश्चन है तो उसको डिसाइड करने में भी प्रॉपर पार्टी हेल्प करती है। ये वीडियो इतना ही छोटा है, आप इसके लिए शॉर्ट नोट बना लीजिए। और छत्तीसगढ़ हो या फिर यूपी हो, वहां पर आप दोनों जगह देखेंगे सीपीसी का बहुत अच्छा वेटेज है क्वेश्चन के लिए। तो और सीपीसी में क्योंकि सेक्शन है, ऑर्डर है, साथ में रूल्स हैं, थोड़ा सा लंबा हो जाता है, तो आप सीपीसी को पहले तैयार कर लीजिए, ऐसा मैं आप आपको सजेस्ट कर रही हूँ। तो खुश रहिए और दूसरों को भी रहने दीजिए, मन लगा के तैयारी कीजिए, इधर उधर कहीं दिमाग मत लगाइए, अपना ख्याल रखिए और ठंड से बच के रहिए, लेकिन पढ़ाई करते रहिए और वो भी बहुत जी जान से। अब इसके बाद जो मैं वीडियो बनाना बनाने का सोच रही हूँ वो भी मैं आपको अभी बता रही हूँ। इसके बाद मैं सोच रही हूँ मिस जॉइंडर और नॉन जॉइंडर पे एक वीडियो बनाया जाए, वो भी आपका क्लियर हो जाए तो आपको कोई सेक्शन समझने में दिक्कत ही नहीं होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मिस जॉइंडर और नॉन जॉइंडर के साथ में। तो <clears throat> और कुछ अगर आप सजेस्ट करना चाहें तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइबर अभी तक आप नहीं बने हैं तो बन जाइए, बाकी अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और वीडियो को बार बार सुनिए, नोट कर लीजिए अगर आपको ठीक लगता है तो, नहीं तो बुक में भी आपको ये सब चीज़ें मिल जाएगी। अगर नहीं मिले तो, अगर आप नहीं खोजना चाहें तो यहाँ से वीडियो से सुन के आसानी से आप नोट कर सकते हैं। तो फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए, दूसरों को भी रहने दीजिए। बाय।